Hello friends, welcome back to my knitting channel, जिसकी आज की वीडियो में हम दो रंग का एक बहुत ही सुंदर डिज़ाइन बनाना सीखेंगे। चलिए इसको बनाना हम सीख लेते हैं। देखिए, इसके लिए फंदे हमें लेने हैं फोर के मल्टीपल में प्लस वन। तो यहाँ पर हमने अपनी सिलाई पर ट्वेंटी वन, इक्कीस फंदे डाले हुए हैं। इक्कीस फंदों में हम इसे बनाना सीखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहली सिलाई हम बनाएंगे अपने सेकंड कलर यानी रेड कलर से। तो देखिए, राइट साइड में हम हैं, राइट साइड से हमें पहली सिलाई बनानी है, रेड कलर से हम बनाएंगे। सारे फंदों को हम इसमें सीधा बुनेंगे। रेड कलर से बुनते हुए सारे फंदे हम इसमें सीधे बुनेंगे। ये राइट साइड से हमारी पहली सिलाई है। इस तरह से हमें चार सिलाइयाँ रेड कलर से बनानी है, जिसमें राइट साइड से हम सीधा बुनेंगे और रॉन्ग साइड से हम उल्टा बुनेंगे। देखिए, पहली सिलाई हमारी कंप्लीट हो गई। अब आ जाते हैं रॉन्ग साइड में। यहाँ इस दूसरी सिलाई में सभी फंदों को हम उल्टा बुनेंगे। अब ये जैसे हमने पहली और दूसरी सिलाई बनाई है, उसी तरह से हम तीसरी और चौथी सिलाई भी बनाएंगे। चार सिलाइयाँ हमने बना लेनी है रेड कलर के साथ।
ये देखिए, चार सिलाइयाँ हमने यहाँ पर बनाकर कंप्लीट कर ली। अब पांचवी सिलाई राइट साइड से हम बनाएंगे अपने बेस कलर यानी वाइट कलर के साथ। तो वाइट कलर हम ले लेते हैं और इससे देखिए पहला फंदा ये हमारा एजिस का स्टिच है, इसको हम सीधा बुनेंगे। ये देखिए, ये हमने एजिस का स्टिच सीधा बुना, इसको हम डिज़ाइन में अपने काउंट नहीं करते हैं। डिज़ाइन हमारा यहाँ से शुरू हुआ, इसमें हम तीन फंदे सीधे बुनेंगे। ये तीन फंदे हमने सीधे बुने। अब देखिए चौथा फंदा, इस चौथे फंदे में से हमें धागे निकाल लेने हैं, इसको हम उधेड़ देंगे। तो ये देखिए धागे निकालेंगे हम इसमें से। ये हमने एक निकाला, दो, तीन और चार। चार धागे निकालने के बाद देखिए हमारे पास जो वाइट कलर का फंदा आया नीचे, इसको हम इस तरह से देखिए सिलाई पर पकड़ लेंगे। इस तरह से हमने इसको सिलाई पर ले लेना है। फिर इन्हें लेफ्ट सिलाई पर ले लेंगे। देखिए फंदा और धागे, चारों धागे और फंदा हमने लेफ्ट सिलाई पर ले लिया। अब इन सबको हम एक साथ बुनेंगे सीधा। ये देखिए इस तरह से हमने इसको सबको एक साथ सीधा बुन लिया। अब यही चार फंदों का डिज़ाइन हमें पूरी सिलाई में रिपीट करते जाना है। तीन फंदे हम सीधे बुनेंगे। ये तीन फंदे हमने बुने। अब चौथे फंदे से धागे निकालेंगे। देखिए इस तरह से। देखिए चार धागे हमें निकालने हैं। चार सिलाइयाँ हमने बनाई थी रेड कलर के साथ, तो चार धागे निकाले हमने। वाइट फंदा इस तरह से पकड़ेंगे, धागे भी ले लेंगे साथ में और इन सबको सीधा बुन लेंगे। देखिए इस तरह से। अब चलिए इसी तरह से पूरी सिलाई हम कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखिए एक बार फिर से हमने इसे बनाया।
अब देखिए लास्ट में तीन फंदे हम बुनेंगे ये। ये तीन फंदे हमने बुने। अब देखिए एजेस का स्टिच बचा, इसको भी सीधा बुनते हुए कंप्लीट कर लेंगे। इस तरह से ये देखिए पांचवी सिलाई हमने बनाकर कंप्लीट कर ली। अब छठी सिलाई में आ जाते हैं रॉन्ग साइड में। इसको हमें पूरा उल्टा बुनते हुए कंप्लीट करना है। इस सिलाई में सारे फंदे हम उल्टे बुनेंगे। देखिए छठी सिलाई हमने सारे फंदे सीधा बुनते हुए कंप्लीट कर ली। अब सातवीं सिलाई में हम अपना सेकंड कलर जो कि ग्रीन कलर है वो ऐड करेंगे। देखिए सातवीं सिलाई के लिए हमने अपना ग्रीन कलर ऐड कर लिया। अब यहाँ देखिए किस तरह से हमने बनाना है। ये पहला फंदा, ये एजेस का स्टिच है, इसको हम स्लिप कर लेंगे। ये हमने स्लिप कर लेना है। इसके बाद अगले फंदे से देखिए क्या करेंगे। पहला फंदा ये हम ग्रीन कलर से बुनेंगे, नेक्स्ट फंदा स्लिप करेंगे, फिर एक फंदा ग्रीन कलर से बुनेंगे, नेक्स्ट फंदा स्लिप करेंगे। अब आप देखिए इस तरह से आपको इस डिज़ाइन को बनाना है कि आपने जो ये फंदा बीच में से बुना था ये आपका स्लिप होना चाहिए, ये आपका ग्रीन कलर का नहीं आना चाहिए। तो देखिए हमने पहला फंदा स्लिप किया, एजेस का स्टिच, उसके बाद तीन फंदे में से पहला फंदा बुना हमने, एक स्लिप किया, तीसरा फंदा फिर से बुना, तो ये चौथा फंदा हमारा स्लिप हो गया। तो इसी तरह से आगे कंटिन्यू करेंगे। ये बुना फंदा हमने, ये एक फंदा हमने स्लिप किया, अगले फंदे को फिर से बुना। अब देखिए जब हमने चौथा फंदा लिया तो ये हमारा स्लिप फंदा हो गया। इसी तरह से हम पूरी सिलाई बनाते जाएंगे। ये देखिए लास्ट फंदा आ गया, इसको हम बुन लेंगे।
ये हमारा एजिस का स्टिच है, इसको हमने बुन लिया। अब देखिए आ जाते हैं रॉन्ग साइड में। रॉन्ग साइड की इस आठवीं सिलाई में देखिए हम क्या करेंगे। ये पहला फंदा एजेस का स्टिच है, इसको आप चाहें तो स्लिप भी कर सकते हैं, उल्टा भी बुन सकते हैं। हम इसे उल्टा बुन रहे हैं। इसके बाद धागा पीछे करेंगे। अब यहाँ से हमारा डिज़ाइन स्टार्ट होता है। जहाँ से हमारा डिज़ाइन स्टार्ट हो रहा है वो पहला ग्रीन फंदा हमें सीधा बुनना है। ये हमने सीधा बुना। अब धागा आगे लाएंगे, वाइट फंदे को स्लिप करेंगे, फिर धागा पीछे, ग्रीन फंदे को सीधा बुनेंगे। तो इसी तरह से पूरी सिलाई हमने बनानी है। वाइट फंदा स्लिप करना है और ग्रीन फंदा हमें सीधा बुनना है। देखिए वाइट फंदा स्लिप किया, धागा पीछे किया, ग्रीन फंदा हमने सीधा बुना। देखिए इस तरह से ये हमारी आठवीं सिलाई कंप्लीट हो गई। अब हम आ गए हैं नौवीं सिलाई में, राइट साइड में। यहाँ पर हम अपने वाइट कलर का यूज करेंगे, जो बेस कलर है हमारा। सारे फंदों को सीधा बुनेंगे। नौवीं और दसवीं सिलाई हमने वाइट कलर से बनानी है। राइट साइड से सीधा बुनेंगे और रॉन्ग साइड से सभी फंदों को हम इसमें उल्टा बुनेंगे। तो ये हमारी राइट साइड है, सभी फंदे हम इसमें सीधे बुनते जाएंगे। दस सिलाइयों का हमारा ये डिज़ाइन है, जिसकी दस सिलाइयाँ हमने आपको देखिए इस तरह से बनाकर दिखाई हैं। इन्हीं को हम बार बार रिपीट करते जाएंगे तो ये डिज़ाइन हमारा बनता जाएगा। देखिए राइट साइड की रो कंप्लीट हो गई। अब रॉन्ग साइड में आते हैं। इसमें सारे फंदे हम उल्टे बुनेंगे।
ये देखिए दस की दस सिलाइयाँ हमारी कंप्लीट हो गई। अब इन्हीं को हमें बार बार रिपीट करते जाना है। तो ये डिज़ाइन हमारा देखिए इस तरह से बनेगा। ये देखिए इस तरह से ये हमारा दिखना शुरू हो जाएगा। देखिए कितना सुंदर ये लग रहा है। जब आप इसे पूरे प्रोजेक्ट पे बनाएंगे तो ये बहुत सुंदर लगेगा। आप इसे ज़रूर ट्राई करें। कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताइएगा। Thank you.